दुनिया का सबसे नया और लंबा विमान वाहक पोत तीन सौ सैंतीस मीटर लंबा है, जबकि कॉमर्शियल एयरपोर्ट्स का रनवे 1500 मीटर लंबा होता है। तो aircraft carriers कैसे केवल 330 मीटर या इससे छोटे रनवे के साथ aircraft की LANDING और takeoff को डील करते हैं? गाइस, असल में एक जेट को carrier से उड़ान भरने के लिए सिर्फ 99 मीटर जितनी स्पेस की जरूरत होती है और 3 से 4 सेकंड्स के भीतर विमान को उड़ने जितनी speed देने के लिए सभी यूएस और फ्रांसीसी कैरियर्स catapult सिस्टम का उपयोग करते हैं। इस प्रणाली के तहत एक aircraft के अगले पहियों को catapult track में फंसाकर तेजी से आगे फेंक दिया जाता है, जिससे aircraft कम दूरी में ही अपनी मिनिमम फ्लाइट speed गेन कर लेता है। और इस सिस्टम के उपयोग से सी टू ग्रेहाउंड जैसे डिसेंट साइज्ड aircraft भी इन carrier से लॉन्च कर सकते हैं, जबकि चाइनीज और इंडियन कैरियर्स takeoff के लिए catapult सिस्टम का यूज न कर इसकी जंप का उपयोग करते हैं। हालांकि इन दोनों ही तरह के कैरियर्स में विमानों को कम दूरी में रोकने के लिए arrestor wires लगे होते हैं, जिसमें उतरते समय विमान अपनी टेल हुक को फंसा लेता है और आसानी से रुक जाता है।